Hello friends, welcome to my channel. त्योहारों में हम अपने घरों में खीर ज़रूर बनाते हैं। क्यों ना इस फेस्टिव सीज़न में कुछ अलग सी खीर बनाई जाए। जी हाँ, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ custard Apple kheer, जिसे sharipha और sitaphal भी कहते हैं। जैसा कि आप सब जानते ही होंगे कि ये Custard Apple कितने सारे गुणों से भरपूर होता है, जैसे कि इसमें vitamin C, vitamin A, potassium और मैग्नीशियम भी होता है और और भी बहुत कुछ होता है इसमें। तो क्यों ना इस फेस्टिव सीजन में कुछ healthy और कुछ अलग सी खीर बनाई जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक लीटर फुल क्रीम milk, जिसे मैंने मीडियम फ्लेम पर उबलने के लिए रख दिया है। इसके अलावा मैं ले रही हूँ तीन custard Apple, जी हाँ sharipha, और मैं ले रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और milk पाउडर। मैंने लिया है तीन से चार बादाम, दो काजू, एक अखरोट, सात से आठ पिस्ता, तीन से चार छोटी इलायची और थ्री स्पून milk पाउडर। दूध को धीमी आंच पे गाढ़ा होने के लिए रख दें। जब तक दूध गाढ़ा हो रहा है तब तक हम Custard Apple के बीज को निकाल लेंगे। ध्यान रखें, Custard Apple आप अच्छे पके हुए लें, इसके बीज आसानी से निकल जाते हैं। पहले Custard Apple के ऊपर के पार्ट को अलग कर लेंगे, फिर थोड़े-थोड़े Custard Apple को छन्नी में डाल के उसे चम्मच से प्रेस करेंगे और फिर इसके बीज को अलग कर लेंगे। ये थोड़ा टाइम ले सकता है, पर खीर अगर healthy और tasty हो तो थोड़ी मेहनत कर लेनी चाहिए। मैंने तीनों Custard Apple के बीज को अलग कर लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा खासा पल्प निकला है। दूध को उबलते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है। अब ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब मैं इसमें तीन स्पून milk पाउडर डालूंगी। Milk पाउडर को डालने के लिए milk पाउडर में थोड़ा सा ठंडा दूध डाल दें और उसे एक घोल की तरह तैयार कर लें। फिर इसे उबलते हुए दूध में डालें, नहीं तो ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा। दूध को हम दस से पंद्रह मिनट धीमी आंच पे और उबालेंगे। जैसा कि अब आप देख सकते हैं दूध गाढ़ा हो गया है, ये ऑलमोस्ट हाफ हो गया है। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डालूंगी। मैंने बादाम, पिस्ता और थोड़ी सी छोटी इलायची गार्निशिंग के लिए बचा लिया है। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद इसे पाँच मिनट और धीमी आंच पे उबालेंगे। पाँच मिनट के बाद गैस को बंद कर दें। फिर इसमें दो स्पून चीनी डाल दें। आप अपने स्वाद अनुसार चीनी डाल सकते हैं। फिर इसमें Custard Apple के पल्प को भी डाल दें और अच्छी तरह से मिक्स कर दें। Custard Apple खुद ही बहुत मीठा होता है, इसलिए हमें इसमें ज़्यादा चीनी डालने की ज़रूरत नहीं।
Custard Apple को दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर दें। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। लीजिए हमारा झटपट फटाफट tasty healthy custard apple kheer तैयार हो गया। इस फेस्टिव सीजन में इसे ज़रूर ट्राई करिए और अपना और अपनों का इस फेस्टिव सीजन में मुंह मीठा इसी से करें। Thanks for watching. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।